Maldives के नए राष्ट्रपति हैं Mohamed Muizzu. नवंबर में सत्ता संभाली है। उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा है कि अगर भारत मालदीव से अपनी सेना नहीं हटाता है तो मालदीव का लोकतंत्र खतरे में आ जाएगा, क्योंकि ये उनका चुनावी वादा था कि वहां से भारत की सेना को हटाएंगे और लोगों ने इसलिए उनको वोट दिया है। लेकिन असल में माजरा क्या है, क्या है पूरा मामला जिसके कारण ये राजनीति वहां पर चल रही है, चुनावी वादे ऐसे किए जा रहे हैं। ठीक Mohamed Muizzu के पहले मोहम्मद सोलिह वहां के राष्ट्रपति थे और वो भारत से काफी करीब माने जाते थे। इंडिया फर्स्ट की पॉलिसी थी, सौ से ज्यादा अंडरस्टैंडिंग्स, एम ओ यूज वगैरह उनके रहते साइन किए गए थे। लेकिन Mohamed Muizzu जो कि अब राष्ट्रपति हैं, उन्हें चीन से करीबी माना जाता है और ये एक तरह से चिंता का विषय है। सत्ता संभालने के दूसरे ही दिन उन्होंने जो यहां से समारोह में भाग लेने केंद्रीय मंत्री गए थे किरण रिजिजू, उनको उन्होंने कहा कि भारत वहां से अपनी सेना हटा ले। और आमतौर पर इस तरह की चीजें जब स्वेरिंग इन समारोह होता है उस समय ऐसा नहीं होता है, लेकिन उन्होंने ऐसा किया। असल में कितनी सेना है वहां पर? कुल मिलाकर करीब सतहत्तर माना जाता है भारत के जो सेना के लोग हैं वहां पर मौजूद हैं और ये आज से नहीं कई सालों से वहां मौजूद हैं, क्योंकि भारत लगातार अलग अलग चीजों में Maldives की मदद करता रहा है। वहां पर जो रडार स्टेशन है उनकी उनको चलाने के लिए वहां पर भारत सेना के लोग हैं, ये इंडिया के स्पॉन्सर्ड रडार हैं। कुछ सर्विलेंस एयरक्राफ्ट हैं उनको चलाने के लिए हैं, वॉरशिप्स हैं उस इलाके में ताकि वहां का जो एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है उसकी पेट्रोलिंग, उसकी गश्त करने के लिए Maldives की मदद की जा सके। और आ, कुछ जो है वहां पर आ, हेलीकॉप्टर्स को मैनेज करने के लिए हैं, वो हेलीकॉप्टर्स जो कि वहां पर जब भी मेडिकल इमरजेंसी होती है किसी भी टूरिस्ट को या आमजन को अगर उसको लेकर भारत आना पड़ता है तो उसको लेकर यहाँ पर आता है। तो इन सब चीजों के लिए वहां पर भारत के सेना के करीब सतहत्तर लोग तैनात हैं। खुद वहां के एक मंत्री का ये कहना है कि ऐसा यहाँ पर इतने लोग हैं। लेकिन फिर इतनी समस्या इसको लेकर क्यों हो रही है? असल में जो प्लेसमेंट है Maldives का वो ऐसी जगह पर स्थित है जो कि शिपिंग लेन्स के जो अहम शिपिंग लेन्स हैं उनके रास्ते पर पड़ता है, भारत के करीब है और हिंद महासागर में उसकी जो प्लेसमेंट है उसको लेकर चीन और भारत के बीच लगातार तनातनी चलती है कि दबदबा किसका वहां पर ज्यादा होगा। भारत के लिए रणनीतिक तौर पर भी बहुत महत्वपूर्ण है, इसीलिए पांच लाख की आबादी वाला ये छोटा सा जो द्वीप है, जो आइलैंड नेशन है, वो इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है, इतना महत्व रखता है, जिसके लिए दोनों ही देश, चीन और भारत, दोनों बड़े देश जो हैं वो कम्पीट करते रहते हैं। तो इन सब चीजों के बारे में आखिर भारत का क्या कहना है? भारत में जब विदेश मंत्रालय में कई बार इस बारे में सवाल पूछा गया जब से Mohamed Muizzu ने सत्ता संभाली है, भारत का कहना है कि Maldives भी इस बात को अप्रिशिएट करता है कि भारत वहां पर मदद करने के लिए है और इन सब चीजों के बावजूद बातचीत चल रही है कि आखिर आगे यहां पर क्या होगा। दिल्ली से Kadambini Sharma, N D T V India.